और Kangana Ranaut ने क्यों कहा उनके राम मंदिर जैसे दफ्तर को बाबर की सेना तोड़ रही है? ड्रग्स मामले में गिरफ्तार Rhea Chakraborty को किस जेल में किया गया शिफ्ट? और पश्चिम बंगाल में दुर्गा पूजा मनाने को लेकर ममता बनर्जी का क्या है बड़ा बयान? देश की सभी बड़ी खबरें आप देख लेते हैं न्यूज टॉप नाइन राष्ट्र में।
BMC ने Kangana Ranaut के ऑफिस पर तोड़फोड़ की कार्रवाई शुरू कर दी है। BMC ने पहले ही नोटिस चिपकाकर Kangana के ऑफिस को अवैध बताया था। वहीं ऑफिस के तोड़फोड़ पर Kangana ने पलटवार करते हुए कहा कि बाबर की सेना राम मंदिर जैसे मेरे ऑफिस को तोड़ने पहुंची है। एक्ट्रेस Kangana Ranaut की कोरोना टेस्ट की दूसरी रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद उनके Mumbai जाने का रास्ता साफ हो गया है। आज सवा बारह बजे वो चंडीगढ़ से Mumbai के लिए उड़ान भरेंगी। शिवसेना के रवैये पर उन्होंने कहा है कि दुख की बात है, मुझे Maharashtra में आने से रोका जा रहा है। मैं रानी लक्ष्मीबाई के पद चिन्हों पर चलूंगी, ना डरूंगी ना झुकूंगी, गलत के खिलाफ मुखर होकर आवाज उठाती रहूंगी। बगैर Kangana का नाम लिए शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना के जरिए निशाना साधा है। कहा है कि Mumbai माता का अपमान करने वालों के नाम Maharashtra के इतिहास में डामर से लिखे जाएंगे। इस पर Kangana ने ट्वीट किया है कि मैं सोलह साल की थी जब Mumbai आई। कुछ दोस्तों ने कहा Mumbai में वही रहता है जिसे मुंबा देवी चाहती हैं। सब दोस्त वापस चले गए और मुंबा देवी ने मुझे अपने पास ही रख लिया। Rhea Chakraborty को भायखला जेल शिफ्ट कर दिया गया है। Sushant Singh Rajput Case में ड्रग्स मामले की जांच कर रही नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने Rhea Chakraborty को कल गिरफ्तार किया था, जिसके बाद कोर्ट ने रिया को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है।
रिया की गिरफ्तारी के बाद अमेरिका में रहने वाले सुशांत की बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने ट्वीट कर कहा कि चिंता नहीं कीजिए, धैर्य रखिए,पूरा सच सामने आएगा, भगवान हमारे साथ हैं। ड्रग एंगल आने के बाद कई समर्थक आ गए हैं, पूरी सच्चाई सामने आने का इंतजार कर रहे हैं और फिर हम इन समर्थकों को देख पाएंगे जो अब इस दुनिया में नहीं है, उन पर आरोप लगाना शर्मनाक है।
Sushant Singh Rajput का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वो लोडेड नाम की किताब पढ़ते नजर आ रहे हैं। इस वीडियो में वो लूडो गेम हारने की बात कहते हुए खुद को जीरो बताते हैं। इस वीडियो में जो दूसरी आवाज आती है वो Rhea Chakraborty की बताई जा रही है। ये वीडियो इसी साल फरवरी का बताया जा रहा है। वीडियो के दोनों क्लिप्स में सुशांत पूरी तरह से होश में नहीं दिखते।
पश्चिम बंगाल में इस साल दुर्गा पूजा नहीं मनाई जाएगी। इसे अफवाह बताते हुए मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि कोई ये बात साबित कर दे तो वो उसके सामने सौ बार उठक बैठक करने को तैयार हैं। उन्होंने पुलिस को अफवाह फैलाने वालों को ढूंढने को कहा। ममता ने कहा कि जिन लोगों ने कभी काली और दुर्गा या हनुमान की पूजा नहीं की वो ऐसा कर रहे हैं। देश में पिछले चौबीस घंटे में नवासी हजार सात सौ से ज्यादा कोरोना के नए केस सामने आए हैं, जबकि एक हजार एक सौ पंद्रह लोगों की मौत हो गई है। भारत में संक्रमितों की संख्या तैंतालीस लाख सत्तर हजार से भी ज्यादा हो गई है। इसमें से करीब नौ लाख एक्टिव केस हैं, जबकि तिहत्तर हजार आठ सौ से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। राहत की बात यह है कि मृत्यु दर गिरकर एक दशमलव सात शून्य फीसदी हो गई है।
केंद्र सरकार ने कोरोना संकट के बीच इक्कीस सितंबर से नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों के लिए आंशिक तौर पर स्कूल खोलने की इजाजत देते हुए नियम कायदा जारी कर दिया है। स्वैच्छिक आधार में छात्रों के ऊपर होगा कि वो स्कूल जाना चाहते हैं या नहीं। इस दौरान छात्रों के बीच कम से कम छह फीट की दूरी रखनी होगी। फेस कवर और मास्क भी जरूरी होंगे। कंटेनमेंट जोन में स्कूलों को खोलने की इजाजत नहीं होगी।
न्यूज टॉप नाइन रोज सुबह सात बजे और शाम सात बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।